Hello friends, very good morning. स्वागत है आप सभी का हमारे अपने चैनल Online Study Point में। और आज है 14 अगस्त। आज हम देखेंगे 14 अगस्त के महत्वपूर्ण Current Affairs को। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिए ताकि हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के महत्वपूर्ण Current Affairs को। आज का पहला सवाल है, हाल ही में किसको life time achievement award R I C S में मिला है? तो दोस्तों, इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, सुभाष रुनवाल। दोस्तों, इन्हें आर आई सी एस यानी इसका फुल फॉर्म होता है royal institution of chartered surveyors, ठीक है, ये साउथ एशिया अवार्ड होता है और इसमें लाइफ टाइम अचीवमेंट का अवार्ड दे दिया गया है सुभाष रुनवाल को। ये देखिए, जैसा कि आप देख रहे हैं, सुभाष रुनवाल जी को अवार्ड मिल रहा है। सुभाष रुनवाल जो कि रुनवाल कंपनी के अध्यक्ष हैं, ये चार दशकों से अधिक की विरासत के साथ एक प्रमुख रियल एस्टेट डेवलपर पहले आर आई सी एस दक्षिण एशिया पुरस्कारों में लाइफ टाइम अचीवमेंट से नवाजे गए हैं। आर आई सी एस का full form R royal institution of chartered surveyor एक वैश्विक उद्योग निकाय है जो देश भर के बिजनेसमैन का प्रतिनिधित्व करता है। दोस्तों, तो इसका सही जवाब है सुभाष रुनवाल, ठीक है। आइए देख लेते हैं 2023 में दिए गए कुछ प्रमुख सम्मान और अवार्ड्स को। R S L Christopher Bland पुरस्कार 2023 किसे दिया गया है? पैटरसन जोसेफा को। इकबाल मसीह पुरस्कार 2023 किसे दिया गया है? ललिता नटराजन को। प्रतिष्ठित जर्मन शांति पुरस्कार 2023 किसे दिया गया है? तो यह दिया गया है सलमान रुश्दी को। और नेक्स्ट है लिपजिग बुक पुरस्कार किसे दिया गया है? तो यह दिया गया है मारिया स्टेपानोवा को। दोस्तों, जो लिपजिग पुरस्कार है यह मारिया स्टेपनोवा जो एक रशियन राइटर और पोएट हैं, इन्हें क्यों दिया गया है? इनके यूरोपियन अंडरस्टैंडिंग के लिए दिया गया है, ठीक है। तो याद रखिएगा इनकी बुक को भी यूरोपियन अंडरस्टैंडिंग, और इस पुरस्कार का नाम है लिपजिग बुक। हाल ही में चौदहवें भारतीय फिल्म महोत्सव पुरस्कार का आयोजन कहाँ किया गया है? इसका सही जवाब है option A, Melbourne, Australia. Indian film festival of Melbourne awards ने एक बार फिर भारतीय फिल्म उद्योग के बेहतरीन सिनेमाई रत्नों को सम्मानित किया। चौदहवें भारतीय फिल्म महोत्सव मेलबर्न यानी I F F M पुरस्कार 11 अगस्त को मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में दिया गया और इसमें कई सारी हिंदी फिल्मों को भी सम्मानित किया गया है, इसलिए यह इम्पॉर्टेंट हो जाता है, आप लोग याद रखिएगा। Indian film festival of Melbourne कहाँ आयोजित किया गया? तो यह ऑस्ट्रेलिया में मेलबर्न नामक स्थान पर आयोजित किया गया था।
देख लेते हैं चौदहवें भारतीय फिल्म महोत्सव के विजेताओं को। बेस्ट डॉक्यूमेंट्री अवार्ड किसे दिया गया है? टू किल अ टाइगर को दिया गया है, ये एक मूवी है। बेस्ट इंडी फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है? तो आगरा को दिया गया है। बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड पृथ्वी कोनानूर को दिया गया है और इन्हें क्यों मिला है, किस मूवी के लिए? तो ये मिला है हाडी नेलेंटू सेवन टीनर्स। बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे गया है? तो यह गया है सीतारामम को। दोस्तों सीतारामम मूवी बहुत ही अच्छी और ए, एक लव स्टोरी है, आप लोग ज़रूर देखिएगा अगर आपने नहीं देखा है, और जिन लोगों ने देखा है उन्हें ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप लोग जल्दी जल्दी देखकर आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको सीतारामम मूवी कैसी लगी। नेक्स्ट है बेस्ट सीरीज़ का अवार्ड किसे मिला है? तो यह जुबली को मिला है। जुबली काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रही थी, तो आप इन विजेताओं के नाम याद रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जान लेते हैं ऑस्ट्रेलिया के बारे में, तो इसकी राजधानी है कैनबरा, मोनार्च है चार्ल्स तृतीय, प्रधानमंत्री हैं एंथनी अल्बनीज, मुद्रा है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। दोस्तों आप सभी के लिए 15 अगस्त के दिन उदित सर ने लाइव क्लासेस का आयोजन किया है जो शाम सात बजे से शुरू होंगी और इसमें जीके जीएस का महामैराथन होगा, यानी जीके जीएस से रिलेटेड टॉप 1000 प्रश्नों का डिस्कशन किया जाएगा जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो इस non stop one liner questions को देखने के लिए आप 15 अगस्त के दिन शाम सात बजे देखना ना भूलें हमारे चैनल पे लाइव, ठीक है। और अपने दोस्तों में भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनकी तैयारी में भी उनको मदद मिल पाए। देख लेते हैं अगला सवाल, हाल ही में किसकी पुस्तक Monsoon a poem of love and longing का विमोचन किया गया है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन बी अभय के। ये हैं अभय के जी, जैसा कि आप देख रहे हैं, और इनकी पुस्तक का क्या नाम है? Monsoon a poem of love and longing, ठीक है। भारतीय कवि राजदूत अभय कुमार भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद के उप महानिदेशक ने पुरानी दिल्ली में कथिका संस्कृति केंद्र में डेढ़ सौ चार पंक्तियों में चलने वाली एक पुस्तक Monsoon a poem of love and longing नामक अपनी नई पुस्तक का विमोचन किया है। तो इस पुस्तक का नाम याद रखिएगा, ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जिस तरह से नई बुक्स लिखी जाती है राइटर्स के द्वारा या उनको लॉन्च किया जाता है तो वह बहुत ही ज़्यादा आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो जाती हैं। आइए देख लेते हैं कुछ अन्य प्रमुख पुस्तकों और उनके लेखकों को। India's knowledge supremacy the new dawn किसकी पुस्तक है? तो यह डॉक्टर अश्विन फर्नांडिस की पुस्तक है। Revolutionaries the other story of how India won its freedom के राइटर कौन है? तो यह संजीव सान्याल हैं। India's economic from Nehru to Modi किसकी पुस्तक है? पीसी बाला सुब्रमण्यम की। अष्टांग योग किसकी पुस्तक है? डॉक्टर सोनू फोगाट की। दोस्तों इसमें अष्टांग योग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखिएगा और इन बाकी पुस्तकों को भी आप याद रखिएगा, रिवीजन करते रहिए।
दोस्तों, छः महीने की अर्धवार्षिक current affairs की पीडीएफ आप सभी के लिए आ चुकी है और इसमें सभी current affairs को टॉपिक वाइज डिस्कस करते हुए उनके साथ सात सौ से ज़्यादा एमसीक्यू को भी जोड़ा गया है ताकि आपको एग्जाम के लिए प्रैक्टिस सेट भी मिल जाए। तो दोस्तों, इस पीडीएफ को खरीदने के लिए आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक में मात्र उनसठ रुपये का भुगतान करके इस पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। और यदि आपको पीडीएफ डाउनलोड करने में या पेमेंट करने में कोई भी दिक्कत आती है तो आप नीचे अवेलेबल कराए जाने वाले व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस पीडीएफ को ज़्यादा से ज़्यादा खरीदें और अपनी तैयारी को और ज़्यादा मजबूत और बेहतर बनाते रहें और अपने दोस्तों को भी इसके बारे में बताएं ताकि जो लोग हमारे चैनल से जुड़े हुए नहीं हैं वो भी हमारे चैनल से जुड़ें और हमारे द्वारा प्रोवाइड कराए जाने वाले मटेरियल से वो भी लाभान्वित हो सकें। चलिए देख लेते हैं अगला सवाल। हाल ही में किस राज्य ने मुख्यमंत्री सौर मिशन लॉन्च किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी मेघालय। नवीकरणीय ऊर्जा का दोहन करने और बिजली की कमी को कम करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम मेघालय के मुख्यमंत्री कोनराड के कोनराड संगमा ने मुख्यमंत्री सौर मिशन शुरू किया है, जो पूर्वोत्तर पहाड़ी राज्य के लिए हरित प्रगति के एक नए युग में प्रवेश करने के उद्देश्य से मील का पत्थर साबित होगा। ठीक है दोस्तों, तो इसे याद रखिएगा, मेघालय ने किया है। अच्छा, सौर ऊर्जा होती क्या है? तो दोस्तों, सौर ऊर्जा यह नवीकरणीय ऊर्जा का एक स्रोत है और जिसमें सूर्य से आने वाली ऊर्जा को सिलिकॉन सेल की बनी पैनलों पर एकत्रित करके सूर्य की रोशनी को विद्युत ऊर्जा में बदल दिया जाता है और इसे ही हम सौर ऊर्जा कहते हैं। और सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में किस माध्यम से बदला जाता है? तो यह फोटोवोल्टिक कोशिकाओं के द्वारा बदला जाता है। जान लेते हैं मेघालय राज्य के बारे में। इसकी राजधानी है दोस्तों, ये गलत प्रिंट हो गया है, इसकी राजधानी है शिलोंग। इसके मुख्यमंत्री हैं कोनराड संगमा, राज्यपाल हैं फागू चौहान। यहाँ से लोकसभा सीट है दो और राज्यसभा सीट है एक। चलिए देख लेते हैं 2023 की कुछ प्रमुख राज्यों की योजनाओं को। नंदनकानन योजना किस राज्य के द्वारा लॉन्च की गई है? तो यह राजस्थान के द्वारा। मुख्यमंत्री एकल महिला स्वरोजगार योजना किस राज्य के द्वारा लॉन्च की गई है? तो यह उत्तराखंड में लॉन्च की गई है। लाडली बहना योजना कहाँ लॉन्च की गई है? तो यह मध्य प्रदेश में लॉन्च की गई है। अरुणोदय योजना 2.0 कहाँ लॉन्च की गई है? तो यह असम में जारी की गई है। दोस्तों, आप इन योजनाओं को बार-बार रिवीजन करते रहिए, ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में अक्सर योजनाओं को पूछ लिया जाता है। इवन अगर हमारा कोई इंटरव्यू भी होता है तो उसमें जन current affairs में चलने वाली चीज़ों को भी, स्पेशली स्कीम्स को भी पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो आप इनका बार-बार रिवीजन करते रहिए। हाल ही में किसने अटल इनोवेशन मिशन और नेशनल स्पेस इनोवेशन चैलेंज 2023 लॉन्च किया है? दोस्तों, इसका सही जवाब है ऑप्शन सी नीति आयोग।
अटल इनोवेशन मिशन और नीति आयोग ने इसरो के सहयोग से नेशनल स्पेस इनोवेशन चैलेंज 2023 लॉन्च किया है। यह स्कूली छात्रों के लिए लॉन्च किया गया है ताकि वे अपना नवाचार दिखाने और आधुनिक अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी समस्याओं को हल करने में सक्षम बन सकें और अपना योगदान दे सकें। तो दोस्तों, इसका उद्देश्य क्या है कि छात्र अपने टैलेंट का प्रयोग करके आधुनिक अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी समस्याओं को हल कर सकें, ठीक है। अच्छा, आप लोग बताइएगा कि नीति आयोग का पुराना नाम क्या था। आप लोग कमेंट सेक्शन में अपना सही जवाब लिखकर भेजते रहिए। जान लेते हैं नीति आयोग के बारे में। इसकी स्थापना हुई थी 1 जनवरी 2015 को। अध्यक्ष हैं पीएम नरेंद्र मोदी, उपाध्यक्ष हैं सुमन बेरी और सीईओ हैं बीवीआर सुब्रमण्यम। बात करें इसरो की तो इसरो की स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। मुख्यालय है बेंगलुरु कर्नाटक में और प्रमुख हैं यस सोमनाथ, ठीक है। हाल ही में विश्व हाथी दिवस 2023 कब मनाया गया? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी 12 अगस्त। हर साल 12 अगस्त को विश्व हाथी दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन का उद्देश्य मानवों में हाथियों की सुरक्षा के महत्व के बारे में जागरूकता प्रदान करना है तथा मानव एवं हाथी के संबंधों को समझाना है। 12 अगस्त 2012 को पहला विश्व हाथी दिवस थाईलैंड के एलिफेंट री इंट्रोडक्शन फाउंडेशन और कनाडाई फिल्म निर्माता पैट्रिया सिम्स और माइकल क्लार्क के द्वारा मनाया गया था। दोस्तों, हाथी का हमारे पुराणों में बहुत ही ज़्यादा महत्व रहा है। स्टार्टिंग से अगर हम बात करते हैं, अगर आप लोग दिल्ली के अक्षरधाम टेम्पल में गए होंगे तो आप लोगों को पता होगा कि वहाँ पे हाथियों का जो हमारे प्राचीन इतिहास में महत्व रहा है वो कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण रहा है। जब आप हाथियों की भूमिका देखेंगे तो वहाँ पे अलग-अलग दीवारों पे उनके इतिहास के साथ उनके पिक्चर बनाई गई हैं और उनको चित्रकारी के माध्यम से समझाया गया है। अगर आपको मौका मिले तो आप एक बार अक्षरधाम टेम्पल ज़रूर जाइएगा और वहाँ पर हाथियों के महत्व को ज़रूर पढ़िएगा, उसे स्किप मत करिएगा, ज़रूर वहाँ पे पढ़ के आइएगा। हर हाथी के सामने बताया गया है कि वह कैसे इम्पोर्टेंट है, ठीक है। आइए देख लेते हैं अगस्त माह के कुछ प्रमुख दिवसों को। 19 अगस्त की बात करें तो 19 अगस्त को मनाया जाता है विश्व मानवीय दिवस, 20 अगस्त को मनाया जाता है अक्षय ऊर्जा दिवस, 21 अगस्त को मनाया जाता है विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस और 23 अगस्त को मनाया जाता है इंटरनेट दिवस या फिर डब्ल्यू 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 का स्थापना दिवस। दोस्तों, डब्ल्यू डब्ल्यू का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड वेब और इंटरनेट का मतलब होता था कि वह व्यक्ति जो अपने प्रयासों के माध्यम से यह जानकारी हासिल करता है कि इंटरनेट को कैसे यूज़ किया जाना है, उस समय उसको नाम दिया गया था इंटरनॉट, ठीक है। और यह मनाया जाता है 23 अगस्त को। डब्ल्यू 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 की खोज कब की गई थी दोस्तों? तो यह उन्नीस सौ इक्यानबे में पब्लिक एक्सेस के लिए ओपन कर दिया गया था। आप लोग बताइएगा कि डब्ल्यू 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 के खोजकर्ता कौन है, ठीक है।
हाल ही में कैंसर के सबसे अधिक मामले कहाँ दर्ज किए गए हैं? इसका सही जवाब है option B, Uttar Pradesh. Indian Council of Medical Research cancer यानी आईसीएमआर रजिस्ट्री के आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश ने भारत में कैंसर के सबसे अधिक मामलों की गिनती दर्ज की है। वर्ष 2022 के दौरान राज्य ने आश्चर्यजनक रूप से दो लाख दस हजार नए मामलों का दस्तावेजीकरण किया है, जबकि महाराष्ट्र मृत्यु दर के मामले में दूसरे स्थान पर था। तो दोस्तों, कैंसर जैसा कि पता है, आपको भी पता होगा कि कैंसर एक बहुत ही गंभीर बीमारी है जो हमारे, जो इसका अभी कोई इलाज संभव नहीं हो सका है कि कैंसर को फिर से ठीक किया जा सके। कीमोथेरेपी एक उसका इलाज है, बट कीमोथेरेपी भी सक्सेस उतनी ज़्यादा नहीं है कि हर व्यक्ति के मामले में इसको सक्सेस बनाया जा सके। तो कैंसर एक बहुत ही भयानक बीमारी है और उत्तर प्रदेश को इसमें प्रथम स्थान मिला है, ये बहुत ही सोचने वाली बात है। जान लेते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में। राजधानी है इसकी लखनऊ, मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल, स्वास्थ्य मंत्री हैं जय प्रताप सिंह और यहाँ से लोकसभा सीट है 80, राज्यसभा सीट है 31। हाल ही में भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज एडेक्स किस राज्य द्वारा लॉन्च किया गया है? इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन बी तेलंगाना। भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज यानी एडेक्स और कृषि डेटा प्रबंधन फ्रेमवर्क एडीएमएफ तेलंगाना द्वारा हैदराबाद में लॉन्च किया गया। तेलंगाना के आईटी और उद्योग मंत्री के तारक रामाराव ने भारत का पहला एडेक्स और एडीएमएफ जारी किया। एडेक्स को कृषि क्षेत्र के लिए एक डिजिटल सार्वजनिक और संरचना के रूप में विकसित किया गया है। अब बात करें एडेक्स और एडीएमएफ से हमें क्या फ़ायदा है, तो दोस्तों यह दोनों यह दोनों जो एडेक्स और एडीएमएफ बनाए गए हैं, यह दोनों उद्योग और स्टार्टअप द्वारा कृषि डेटा को उचित और कुशल उपयोग को सुनिश्चित करने के लिए सही मंच प्रदान करते हैं। और ये पहल तेलंगाना को खाद्य प्रणालियों में परिवर्तन लाने और किसानों की आजीविका में सुधार करने के लिए नवाचार और प्रौद्योगिकी का उपयोग करने के लिए देश का नेतृत्व करने में मदद करेगी। ठीक है, तो आप लोग याद रखिएगा एडेक्स और एडीएमएफ किससे संबंधित है? तेलंगाना राज्य से। बात करें तेलंगाना की तो उसकी राजधानी है हैदराबाद, मुख्यमंत्री हैं के चंद्रशेखर राव, राज्यपाल हैं तमिलिसाई सौंदरराजन। यहाँ से लोकसभा सीट है सत्रह, राज्यसभा सीट है सात। नेक्स्ट है, हाल ही में नेहरू ट्रॉफी नौका दौड़ का उनहत्तरवां संस्करण आयोजित किया गया, यह किस खेल से संबंधित है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन बी नौका दौड़। जैसा कि ऊपर आपको क्वेश्चन में ही दिख गया होगा कि नेहरू ट्रॉफी नौका दौड़ का उनहत्तरवां संस्करण आयोजित किया गया, तो किससे संबंधित है ये? नौका दौड़ से संबंधित है।
यह 12 अगस्त 2023 को केरल के अलाप्पुझा जिले के पुन्नमदा झील में आयोजित किया गया। यह बोट रेस हर साल अगस्त के दूसरे शनिवार को आयोजित की जाती है। इस अवसर पर केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने नौका दौड़ का उद्घाटन किया। तो नेहरू ट्रॉफी नौका दौड़ कहाँ, किससे संबंधित है? नौका दौड़ से, याद रखिएगा। बात करें केरल की तो इसकी राजधानी है तिरुवनंतपुरम, मुख्यमंत्री हैं पिनराई विजयन, राज्यपाल हैं आरिफ मोहम्मद खान, लोकसभा सीट है यहाँ से 20 और राज्यसभा सीट है यहाँ से 9। आज का आखिरी सवाल है हमारा, हाल ही में कौन सा देश बेहतर इंटरनेट कनेक्टिविटी के मामले में दक्षिण एशिया में शीर्ष स्थान पर रहा है? इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन बी भूटान। वैश्विक गैर लाभकारी संगठन इंटरनेट सोसाइटी ने अपनी एक नई रिपोर्ट पेश की है, जिसमें विभिन्न राष्ट्रों में दी जा रही इंटरनेट सर्विसेज का आकलन किया गया है। इंफ्रास्ट्रक्चर, परफॉर्मेंस, सिक्योरिटी और मार्केट रेडीनेस के आधार पर देशों की इंटरनेट कनेक्टिविटी को क्षमता को परखा गया है। इसमें भूटान पहले स्थान पर रहा है। ठीक है, तो भूटान को याद रखिएगा कि इंटरनेट कनेक्टिविटी की अगर हम बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा तेज सर्विस कौन दे रहा है? भूटान दे रहा है। बात करें भूटान की तो इसकी राजधानी है थिम्पू, प्रधानमंत्री हैं लोतोय तेशेरिंग, मुद्रा है नोंगत्रुम। चलिए देख लेते हैं तेरह अगस्त के ऑलराउंडर रिवीजन को। हाल ही में प्लक ने निवेशक ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया है? करीना कपूर। हाल ही में किसको यूके संसद द्वारा सशक्त महिला आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? मायरा ग्रोवर को। हाल ही में किस किसने दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी होने का खिताब जीता है? दोस्तों खिताब तो नहीं कह सकते, बट ये है कि हाँ उसे घोषित किया गया है सबसे प्रदूषित राजधानी के रूप में। तो यह कौन सी है? इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता। किस राज्य की विधानसभा ने एक प्रस्ताव पारित करके केंद्र से राज्य के नाम में परिवर्तन करने का आग्रह किया है? केरल ने। हाल ही में एशिया के सबसे अधिक भुगतान पाने वाले इंस्टाग्राम सेलिब्रिटी कौन बन गए हैं? विराट कोहली। नई दिल्ली में नौवें इंडिया इंटरनेशनल एमएसएमई एक्सपो और शिखर सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किसने किया? मनोज सिन्हा ने। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यूपीआई लाइट के लिए पेमेंट लिमिट बढ़ाकर कितना करने का प्रस्ताव किया है? पाँच सौ रुपये। तेरहवें वार्षिक एंटरप्रेन्योर इंडिया अवार्ड्स में tech startup of the year का अवार्ड किसने जीता है? तो यह जीता है जियो हैप्टिक ने। एलओसी के पास भारत के पहले पोस्ट ऑफिस का उद्घाटन जम्मू कश्मीर के किस जिले में किया गया है? कुपवाड़ा जिले में। किस इंश्योरेंस कंपनी ने व्हाट्सएप और यूपीआई के माध्यम से प्रीमियम पेमेंट की शुरुआत की है? टाटा एआईए ने। दोस्तों ये थे हमारे तेरह अगस्त के महत्वपूर्ण ऑलराउंडर रिवीजन। और अब देख लेते हैं आज का प्रश्न। हाल ही में किसको यूके संसद द्वारा सशक्त महिला आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? दोस्तों ऑप्शंस दिए गए हैं, आप अपना सही जवाब कमेंट सेक्शन में देते रहिए। और अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों से सब्सक्राइब भी करवाते रहें।
दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो।